नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है। मैं हूं P C VERMA और आज हम देखेंगे भारतीय सांकेतिक भाषा में हिंदी वर्णमाला को। और आज हम इसमें देखेंगे कि स्वर क्या-क्या होते हैं और किस प्रकार से सांकेतिक रूप से उन्हें देखा जाता है और समझा जाता है। जो सांकेतिक भाषा होती है उसका प्रयोग उन बच्चों के लिए किया जाता है जिनको बोलने या सुनने में किसी प्रकार की समस्या है और उन्हें अगर हिंदी भाषा के, हिंदी वर्णमाला के स्वरों के बारे में बताना है तो इसका प्रयोग किया जाएगा। और इस वीडियो में हमने पूरा विवरण के साथ बताया है कि किस प्रकार से स्वरों को बताया जाएगा बच्चों को। तो ये जो सांकेतिक भाषा है उसमें हमारा सहयोग करने के लिए श्री देव कमल साहू जी ने सहयोग दिया है, जो कि पूरा बताएंगे कि किस प्रकार से संकेतों का प्रयोग किया जाएगा। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। तो ये जो हिंदी वर्णमाला होती है उसमें दो प्रकार की चीज़ें होती है, एक तो होता है स्वर और दूसरा होता है व्यंजन, और इनको मिलाकर पूरी शब्द श्रृंखला बनती है और इसी से ही भाषा का निर्माण होता है। जो इसमें शब्द होते हैं उसमें होता है अ, आ, जो स्वर हैं ई, ई, उ, ऊ, ए, ए, ओ, औ और री। और इसके साथ साथ कुछ अयोगवाह होते हैं जो कि होते हैं अम और आहा। तो ये जो शब्द हैं इसे हम देखेंगे। तो अ से क्या होता है बच्चों? अदरक। अ से होता है अदरक। तो अदरक को बताने के लिए अर्थात अ को बताने के लिए जो संकेत होते हैं, साथ ही साथ आप जानते हैं बच्चों अ से होता है अनार, जिसे आपने खाए होंगे, बहुत रसीला फल होता है ये अनार। तो इसे दर्शाने के लिए अ से अनार। तो अनार को बताने के लिए संकेत जो होता है इस प्रकार से होगा, हाथ का इशारा इस प्रकार से करेंगे, ये होता है अनार। एक बार फिर से देखते हैं, जो अनार है अ, अ के लिए अर्थात अ का संकेत इस प्रकार से होगा अ। अ से होता है आइसक्रीम, आपने आइसक्रीम खाया होगा। तो आ से होता है आइसक्रीम, आइसक्रीम सब बच्चों ने खाया ही होगा। तो आ से आइसक्रीम होता है। आ से आम भी होता है, आम आपने देखा होगा, ये आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे आम। तो आम जो है तो उसमें प्रयोग होता है, सबसे पहला अक्षर है आ। तो आ को बताने के लिए संकेत है इस प्रकार से होगा आ। बड़ा उंगलियों को जिस प्रकार से अ का किया था उसी प्रकार से उंगलियों को थोड़ा सा बड़ा किया जाएगा। एक बार फिर से देखते हैं आ, ये आप देख सकते हैं इसे आ कहा जाएगा। एक बार और देख लीजिए आ, इसे आ कहा जाएगा। अब देखते हैं ई। ई यानी कि इमारत। ये इमारत आप देख रहे हैं तो इसका पहला अक्षर है ई, छोटा ई इसे कहते हैं। इसी के साथ साथ आपने बच्चों इमली भी देखा होगा। इमली का प्रयोग किया जाता है, खट्टा खट्टा होता है, कुछ इमली थोड़ा सा मीठा होता है। तो इमली जो है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ई से है इमली। इमली को बताने के लिए अर्थात ई जो है इमली का ई जो है उसका पहला अक्षर है छोटा ई जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, उसे बताने के लिए संकेत है इस प्रकार से होता है। एक बार फिर से देखेंगे जो संकेत है ये किस प्रकार से होगा, ई, ये होता है छोटा ई। एक बार और देख लीजिए, ये है ई, इसे ई कहा जाता है। इसके बाद आता है बड़ा ई। ये आप देख रहे हैं ईंट यहाँ पे बने हुए हैं, ईंटों को आप देख सकते हैं। इसके लिए बड़ा ई का प्रयोग होता है। पहला अक्षर जो होता है ईंट, तो ई का प्रयोग किया जाता है बड़ा ई का। उसी प्रकार से जो ईख होता है, गन्ना होता है, उसमें पहला अक्षर होता है ई, बड़ा ई। इसे आप देख सकते हैं इमली का ई हाँ, में एक मात्रा लगती है तो बन जाता है बड़ा ई और ये बन जाता है ईख। इसे आप देख सकते हैं। इसका संकेत है इस प्रकार से दो उंगलियों को मोड़ के दिखाया जाएगा और इसे कहा जाएगा बड़ा ई। एक बार और देखिए, ये है बड़ा ई। एक बार और देखिए बच्चों, ये है बड़ा ई, ये बड़ा ई। अब आप देख सकते हैं जो अगला अक्षर है वो है ऊ, छोटा ऊ इसे कहा जाता है। उजाला, उजाला में इसका प्रयोग होगा ऊ, पहला अक्षर है ऊ, उजाला, उजाला इसे कहा जाएगा। इसी प्रकार से उल्लू जो है, उल्लू के लिखने के लिए पहला अक्षर है छोटा ऊ, ऊ से उल्लू ऐसा बोलेंगे बच्चों। और पहला अक्षर जो आप देख रहे हैं यहाँ पे वो होता है ऊ। अब इसके लिए संकेत इस प्रकार से होगा ऊ। फिर से देखिए एक बार, ऊ, ये छोटा ऊ इसे कहा जाएगा और छोटे ऊ की मात्रा इससे आएगी। इसके बाद है बड़ा ऊ, इसे ऊंट, जैसे ऊंट लिखेंगे तो ऊंट का पहला अक्षर है ऊंट, ये बड़ा ऊ है। इसी प्रकार से ऊन जो है, ऊन को बताने के लिए बड़ा ऊ, ऊन, ये आप देख सकते हैं, इसे जोर से कहा जाएगा ऊन, इस प्रकार से कहा जाएगा, जोर से आवाज निकाला जाएगा। पहला जो था उसे धीरे कहा गया उल्लू, इसे कहा जाएगा ऊन, इस प्रकार से कहा जाएगा। और इसका जो संकेत है वो इस प्रकार से होगा।
ये आप देख सकते हैं, एक बार फिर से देखते हैं संकेत कैसा है। ये पूरी उंगलियों को इस प्रकार से ऊपर से लाया जाएगा, बड़ा ऊ की मात्रा बनाया जाएगा, इसे ऊपर से नीचे की ओर लाया जाएगा और छोटा ऊ में ऊपर से नीचे की ओर लाया जाता है और इसमें नीचे से ऊपर की ओर लाया जाएगा। ये आप देख सकते हैं, ऊ, बड़ा ऊ इसे कहेंगे। इसके बाद आता है ए, एक, एक लिखेंगे तो पहला अक्षर जो होता है वो ए होगा। ये आप देख सकते हैं। इसी प्रकार से एड़ी जो है उसे भी दिखाया जाएगा इस प्रकार से। एड़ी, एड़ी में पहला अक्षर है ए, तो ये देख सकते हैं। ए के लिए संकेत जो होता है वो इस प्रकार से होता है, एक उंगली का इशारा किया जाता है कंधे की ओर। ये आप देख सकते हैं, फिर से देख लीजिए, एक उंगली कंधे की ओर, अर्थात ये एड़ी का ए है। एक बार और देखते हैं, एक उंगली को इशारा करेंगे ए। इसके बाद आता है ए, जैसे हम कहते हैं एनक, आप सुनिए एनक, जोर का प्रयोग किया गया है, जोर से ए बोला गया, एनक, एनक, इस प्रकार से कहा जाएगा। इसी प्रकार इसका संकेत जो है दो उंगलियों को कंधे की ओर ले जाया जाएगा सांकेतिक भाषा में। ये आप देख सकते हैं, दो उंगलियों को कंधे की ओर ले गए, दो उंगलियों को कंधे की ओर ए। एक बार और देख लेते हैं, दो उंगलियां कंधे की ओर, अर्थात ए। इसके बाद आता है आपका ओ। ओ के लिए यह देख सकते हैं ओठ, होठ, ओठ कहेंगे, हमें ओ की मात्रा ओठ। तो ये जो है इसके लिए संकेत किस प्रकार से होगा, साथ ही साथ ओखली जो है उसका पहला अक्षर होता है ओ, ओखली। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ओखली देखेंगे, जिसमें विभिन्न प्रकार के चीज़ों को कूटा जाता है, मसालों को कूटा जाता है, अदरक, लहसुन, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप ओखली से कूट सकते हैं। तो ओखली को बताने के लिए संकेत जो है इस प्रकार से हाथों में गोल बनाया जाएगा और दिखाया जाएगा ओ। एक बार फिर से देखते हैं, ये है ओ, ओ का संकेत ओ, इस प्रकार से आप देख सकते हैं ये ओ है। इसके बाद आता है औ, औजार। ये आप देख सकते हैं औजार जो होते हैं, टूल जो होते हैं, उसका पहला अक्षर है औ, औ कहा जाएगा। औ से औरत भी होता है, यहाँ आप देख सकते हैं बच्चों औरत, औ का प्रयोग किया गया है। औ को बताने के लिए आपको हाथ को गोला बनाना पड़ेगा, फिर इसे गोल घुमाना होगा। यहाँ आप देख सकते हैं जैसे ओ बनाया गया था वैसे ही बनाना है, फिर इसे गोल घुमाना है हाथ को। ये है औ। इसके बाद हम देखते हैं औ हो गया। अब ऋषि का री, ऋषि का री, री बताने के लिए संकेत जो है इस प्रकार से होगा, ऋषि का री। ये आप देखिए ऋषि का री, री, ऋषि, ये आप देख सकते हैं संकेत है री, दोनों हाथों को इस प्रकार से दिखाया जाएगा, ऋषि का री। जिस प्रकार से हम उपासना करते हैं, ध्यान करते हैं, उसी प्रकार से ऋषि का री यहाँ आप देख सकते हैं, ऋषि का री। इसके बाद अम, अम आप देखेंगे, अम से होता है अंडा, अंडा का प्रयोग किया जाता है, अम की मात्रा है, अम, अम की मात्रा अंडा। तो उसके लिए अंगूर भी जो होता है, अंगूर का पहला अक्षर होता है अम, अम से अंगूर, अंगूर आप दिखा सकते हैं। तो अम का बताने के लिए एक उंगली इस प्रकार से आप देखेंगे, अ बताते हुए नाक की ओर इस प्रकार से इशारा किया जाएगा। अ अम की मात्रा यहाँ लगी, अ में लगी है अम की मात्रा अंगूर। तो आप देख सकते हैं ये है अम। और अंत में है आहा। तो प्रातः जैसे कहते हैं, प्रातः में लगा हुआ है आहा की मात्रा। तो आहा बताने के लिए संकेत किस प्रकार से होगा आहा के लिए, ये देखिए पहले बना ये यहाँ पे आहा की मात्रा, आहा की मात्रा आहा। ये देखिए एक बार और देखते हैं, आहा की मात्रा ये बनी। तो ये है हिंदी में प्रयोग होने वाले स्वर जिनका प्रयोग करके वर्णमाला को बनाया जाता है। तो इसमें आज के लिए इतना ही बच्चों। आपसे अनुरोध है कि हमारे साथ जुड़े रहिए, हम आपके लिए इसी प्रकार और वीडियो लेकर आएंगे जो आपके काम की है। तो हम फिर शीघ्र मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार साथियों। मैं बहुत जल्द और दूसरे वीडियो लेकर आऊँगा, व्यंजन के वीडियो लेकर आऊँगा और साथ ही साथ अन्य जो वीडियो हैं वो भी लेकर आऊँगा। तो इसमें हमारा साथ दिया श्री देव कमल साहू जी ने, जो कि प्रशिक्षक का भूमिका निभा रहे थे, जिनको अभी आपने अपनी स्क्रीन पर देखा। तो ये है संकेतिक भाषा का प्रयोग, जिसका प्रयोग कर हम बात कर सकते हैं संकेतों से और अपने विचारों को एक दूसरे के साथ बांट सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही साथियों, धन्यवाद, नमस्कार।